आ, आप जब गए थे Punjab तो आपका काफिला ब्रिज पे अटक गया था और आपने किसी ऑफिशियल को कहा कि आपने चीफ मिनिस्टर को कही है मैं जिंदा वापस जा रहा हूँ। बहुत सारी इन्वेस्टिगेशन भी चल रही है सिक्योरिटी को लेकर, लेकिन उस वक्त आपको कैसे महसूस हुआ था? क्योंकि आप Punjab से पता नहीं कब से जुड़े हुए हैं।
मैं इस पूरे नॉर्थ से पार्ट से मेरा बहुत निकट नाता रहा है। मैं Punjab में बहुत रहा हूँ, मैं Punjab की मेरा बड़ा नाता रहा है। मैं मेरी पार्टी का काम वहाँ करता था। मैं Punjab के लोगों की जो वीरता है ना, मैंने देखी है। Punjab के लोगों के दिल को मैं जानता हूँ। मैं आपको एक उदाहरण बताता हूँ। मैं अपनी पार्टी का काम करता था। उस समय तो ये आतंकवाद बड़ी एकदम हालत बड़ी ख़राब थी, शाम के बाद कोई निकल नहीं पाता था। और मैं शायद मोगा में था या तरन तारण में था, मुझे याद नहीं है आज। और मुझे अगले स्टेशन पे जाना था, लेकिन कार्यक्रम के कारण देर हो गई। देर हो गई, मैं और मेरे ड्राइवर दो ही थे, हम निकले और दुर्भाग्य से हमारी गाड़ी ख़राब हो गई रास्ते में। तो हम कोशिश कर रहे थे लेकिन गाड़ी चल नहीं रही थी। तो उस समय एक पुरानी एम्बेसडर मेरे पास थी, धक्के भी लगाए, कोशिश की। तो खेत में दो तीन लोग थे, सरदार थे, वो दौड़ते हुए आए, उन्होंने भी धक्के लगाने में मदद की, लेकिन गाड़ी नहीं चली। फिर हमने कहा भाई नज़दीक से कोई हमें कोई मैकेनिक मिलेगा कि नहीं मिलेगा? तो साहब यहाँ तो अभी तो कोई मिलेगा नहीं, बहुत दूर दूर है। फिर उन्होंने मुझे कहा कि देखो भाई, तुम्हें बुरा न लगे तो एक बात करो। मैंने कहा क्या? बोले तुम गाड़ी यहाँ छोड़ दो, तुम और तुम्हारा ड्राइवर खेत में हमारे साथ चलो, हमारी वहाँ झोपड़ी है, वहीं खाना खा लो और रात को रुक जाओ। सरदार परिवार, जिस प्रकार से उन्होंने मुझे संभाला, उन्होंने कहा भाई कुछ भी हो तुम सुबह जाना, अब यहीं रुक जाओ। बाद में उनको पता चला मैं तो भाजपा का कार्यकर्ता हूँ। वो कहा ठीक है भाई तुम भाजपा के हो, कुछ भी हो, तुम आज रात मेरे यहाँ रुको। मैं हैरान हूँ जी, खेत में उन्होंने अपनी जो छोटी सी जगह होती है उसमें रखा, मेरा खान पान की व्यवस्था की और सुबह उनका बेटा जाकर के एक मैकेनिक को ले आया, गाड़ी ठीक की। और मैंने Punjab का ये दिल देखा है जी, इन सरदारों के भावों को जानता हूँ मैं इतने। और मेरे तो गुजरात में, मेरे कच्छ में अंदर इतने मेरे परिवार हैं सरदार। मैंने जब लखपत में गुरु गुरुद्वारा का भूकंप में नुकसान हुआ था, मैं वहाँ गया देखने के लिए, मुझे बड़ा दर्द हुआ। तो मैं ऐसे ऐसे कला कारीगरों को लाया राजस्थान वगैरह बाहर से कि वैसा ही मुझे गुरुद्वारा बना के दो जो गुरु नानक देव जी के जहाँ चरण पड़े थे। बनाया दोबारा। आज कच्छ के अंदर जो हमारे सरदार परिवार है, बहुत बड़ी मात्रा में है, खेती करते हैं। जब वो इसका बात का वर्णन, उनकी आंखों में से आंसू आ जाता है जी। और मैं अभी कुछ दिन पहले भी एक वर्चुअल मीटिंग में मैंने उस गुरुद्वारा में सबसे बात की। मेरा इतना लगाव रहा है जी। आपने देखा होगा, एक किताब है पढ़ने जैसी है सरकार की, शायद अंग्रेजों के ज़माने में जी भी सिख कौम के लिए नहीं हुआ है। अंग्रेजों के ज़माने में, कांग्रेस के ज़माने में तो हुआ ही नहीं है। ऐसे अनेक काम मैंने देश के कल्याण के लिए, हमारे सिख भाइयों की वीरता का सम्मान करने के लिए किए हैं और मुझे गर्व है। चुनाव चुनाव की जगह पर है, लेकिन मैं मानता हूँ ये मेरे देश के वीर जवान हैं, मेरे देश के सच्चे किसान हैं, उनके कल्याण के लिए मैं जितना कर सकूंगा मैं करता रहूंगा।
तो क्या उस दिन आपको ऐसे लगा कि ये राजनीतिक आंदोलन था इसलिए ऐसे हुआ?
ऐसा है कि इस विषय में मैंने पूरी तरह मौन रखा हुआ है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट स्वयं इसको गंभीरतापूर्वक इस बात को देख रही है। मेरा कोई भी वाक्य पूरी जो चल रहा है उस पर प्रभाव पैदा करे यह उचित नहीं है। जो भी है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जांच कमेटी निकालेगी, जो सत्य होगा देश के सामने आएगा और हमें तब तक इंतजार करना चाहिए।